आज मैं एक ऐसे शहर के बारे में बताने जा रही हूँ जहां पर सोने का भंडार मिला है और वहां पर इतना जादा सोने का भंडार मिला कि आप कभी सोच भी नहीं सकते हैं तो चलिए जानते हैं ये कौन से जगा है और वहां पर कितना सोना मिला है और किसने इसको रिसर्च किया सब चीजों के बारे में मैं आज की न्यूस में आपको बताने जा रही हूँ अगर आप भी वहां से विलॉंग करते हैं तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए तो शिरू करते हैं आज की न्यूस चितरंगी जिले के चत्रिया गाउं से हमाज सामने ये मामला आ रहा है जहां पर बहुत टाइम पहले ये माना जा रहा था कि वह जो जगा है वहां पर सोना है और सोने के पहाड है सोने की इटी है सोने की मिटी है सब चीजे ये सब चीज करना शुरू किया, और 2002 से ये काम शुरू हो गया था, तो वहाँ पर जो मित्ती है, या पत्थर है, जो कंकर है, सब चीज़ों को वहाँ से लेके आने के बाद, 2002 से उस चीज़ की जांच की जा रहे थी और अभी वो जांच कंप्लीट हो चुकी है और complete होने के बद confirm हो चुका है कि जो वो पहाड है वो जो जगा है वो actually में वहाँ पर सोना पैदा होता है और वहाँ पर हर एक चीज सोने की है और हम आपको बता दे कि अभी वहाँ पर माइन्स पी start होने वाली है this year last में वो माइन्स पी start हो जाएगी और अभी वो complete हो चुक को बहुत ही असानी से उसे जगा को खरीज सकता है पर पैसा होना बहुती ज़रूरे वहाँ पर माइन आपने बहुत सारी चीजिक से बरामत होगा तो वहाँ पर अगर किसी को सोना बरामत होगा तो डेड़ लाख टन के बारे में बोला जा रहा है और उसके अकॉर्डिंग ली ही उसका प्राइज लगाया जाएगा और निलामी की जाएगी और जो भी इसको खरीदेगा अफकॉस हो काफी जादा अमीर होगा औ और अगर आप वहाँ से नजदीक से कहीं बिलॉंग करते हैं तो प्लीस कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए और कभी आपको कभी गोल्ड मिला है रस्ते पे जाते हुए या आपने कभी सुना है कि उस जगह पर गोल्ड मिलता है या आपको बार बार एक ही जगह पर जगह पर गोल्ड मिला है और अभी अभी गोल्ड के जो रेट से काफिज आ पजा रहे हैं बहुत दिहार आ रहे हैं उसके चलते हुए आपका क्या कहना सब चिज़ों के बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए और साथ के साथ एक लाइक ठोकते हुए भी नमस्कार